अभी हमने इस लेज़र लाइट की सहायता से प्रकाश का अपवर्तन इस कांच के गुटके से देखा। इस कांच के गुटके में ये दोनों पृष्ठ एक दूसरे के समांतर हैं, यानी कि जिस पर प्रकाश अपतित हो रहा था वो फलक और जिससे प्रकाश निर्गत हो रहा था, ये दोनों फलक एक दूसरे के समांतर हैं। अगर प्रकाश के मार्ग में ये कांच का गुटका नहीं होता तो प्रकाश सीधे-सीधे अपने रास्ते पर सरल रेखा में गमन कर जाती, लेकिन इस कांच के गुटके के कारण वो सीधे उस रास्ते पर नहीं गई बल्कि अपने मार्ग से विचलित हो गई और इस प्रकार का रास्ता हम लोगों को इस कांच के गुटके में देखने को मिला। यहाँ पर पी क्यू आपतित किरण है जो कि इस कांच के ए बी गुटके के ए बी फलक पर आपतित थी। क्यू यहाँ पर आपतन बिंदु है और आई यहाँ पर आपतन कोण। ये कांच के गुटके ए बी सी डी का दूसरा फलक भी है सी डी, और ये प्रकाश की किरण यहाँ पर अपवर्तन के पश्चात इस आर बिंदु पर फिर से आपतित हुई और इस कांच के गुटके से आर एस किरण के रूप में वापस वायु में निर्गत हो गई। यहाँ पर हम देखें तो एंगल एन क्यू आर अपवर्तन कोण है, मतलब ये प्रकाश अपने मार्ग से विचलित हो गई है। अगर ये कांच का गुटका नहीं होता तो ये इस मार्ग से सीधे-सीधे आगे बढ़ जाती और ये यहाँ पर आई माइनस आर विचलन हमको प्राप्त हो रहा है केवल इस कांच के गुटके के कारण। यदि हम इस कांच के गुटके के ए बी फलक को देखें तो आपतन बिंदु पर खींचा गया लंब कहलाता है अभिलंब, जिसे हमने एम एन से दर्शाया है, और वैसे ही सी डी फलक पर आर बिंदु पर खींचा गया लंब यानी कि एम डैश एन डैश, ये भी कहलाता है अभिलंब। यहाँ पर ये दोनों ही अभिलंब एक दूसरे के समांतर हैं क्योंकि ए बी और सी डी फलक एक दूसरे के समांतर हैं, इसलिए यहाँ पर कोण एन क्यू और आर और दूसरा कोण क्यू आर और एम डैश, ये दोनों ही बराबर होंगे, यानी ये दोनों ही आर होंगे। निर्गत कोण एन आर एस को हमने दर्शाया है ई से। अब यहाँ पर हम स्नेल का नियम अप्लाई करें। स्नेल के नियम के अनुसार किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक किसी दूसरे माध्यम के सापेक्ष, यानी कि हम यहाँ पर कांच का अपवर्तनांक लेंगे वायु के सापेक्ष, इसे दर्शाएंगे ए म्यू जी से, ये बराबर होगा sine I upon sine R के।
इसी प्रकार पृष्ठ CD के लिए हम स्नेल का नियम लगाएं तो यहाँ पर प्रकाश की किरण कांच से वायु में प्रवेश कर रही है, यानी कि वायु का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष जी म्यू ए बराबर होगा sine R upon sine E. इन दोनों ही समीकरणों को गुणा करें तो हमें मिलेगा A mu G into G mu A बराबर sine I upon sine R into sine R upon sine E. प्रकाश की उत्क्रमणीयता के सिद्धांत के अनुसार हम जानते हैं कि एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक इंटू दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का अपवर्तनांक, ये बराबर होता है वन के। इसलिए हम A mu G into G mu A बराबर लिखेंगे वन और ये समीकरण बन जाएगा sine I upon sine E बराबर वन। यहाँ से साइन are और साइन are हम कैंसिल कर देंगे। इस प्रकार हमें यहाँ प्राप्त होगा साइन आई बराबर साइन ई, और जब दोनों ही कोण की जिया बराबर है तो दोनों कोण भी बराबर होंगे, इसलिए हम लिखेंगे आई बराबर ई। ये हमारा पहला समीकरण। मतलब यहाँ पर जो आपतन कोण है और निर्गत कोण, ये दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। और ये किस स्थिति में संभव है? जब दोनों ही किरणें एक दूसरे के समांतर होगी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यदि कांच के गुटके में अपवर्तन होता है, इस कांच के गुटके के दोनों ही अंतरपृष्ठ एक दूसरे के समांतर होते हैं, इसीलिए जो आपतित किरण होती है वो निर्गत किरण के भी समांतर होती है, यानी कि PQ समांतर होगी किरण RS के। इसका मतलब जब कांच के गुटके में प्रकाश की किरण प्रवेश करती है तो वो अपने मार्ग से विचलित होती है, यानी कि बस थोड़ा सा शिफ्ट हो जाती है। उसकी डायरेक्शन वही रहती है पर उसके मार्ग में थोड़ा सा विस्थापन हो जाता है, और इसी विस्थापन को हम कहते हैं पार्श्विक विस्थापन, यानी कि लेटरल डिस्प्लेसमेंट या लेटरल शिफ्ट। ये लेटरल शिफ्ट कितना होगा? यहाँ पर हम देखें RS ये निर्गत किरण है और ये पी क्यू किरण जो सीधे जा रही थी, इन दोनों के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस यानी कि लंबवत दूरी। तो हम इसके लिए आर से एक लंब खींचते हैं इस आपतित किरण PQ के डायरेक्शन में, ये दूरी होगी D, और यही इस स्थिति में पार्श्विक विस्थापन यानी कि लेटरल शिफ्ट होगा। इसे हम दर्शा रहे हैं D से, और इसका मान हम ज्ञात करेंगे कि पार्श्विक विस्थापन कितना होगा। इसके लिए हम सबसे पहले समकोण त्रिभुज देखते हैं आर क्यू एन। इस आर क्यू एन में यहाँ पर हम देख रहे हैं एंगल है आर। यदि हम इस आर एंगल का कॉस लें तो कॉस आर बराबर होगा आधार बटे कर्ण। यहाँ पर आधार है एन क्यू और कर्ण है क्यू आर।
जितना एन क्यू है उतना ही ए डी है, यानी कि इस आ, कांच के गुटके की चौड़ाई। माना कि इस कांच के गुटके की चौड़ाई को हम टी से दर्शा रहे हैं, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कॉस आर बराबर A D upon Q R और ए डी के स्थान पर हम लिखेंगे टी अपॉन क्यू आर। तो इस प्रकार हमारे पास समीकरण होगा क्यू आर बराबर T upon T upon cos R. इसे हम समीकरण दो से दर्शाते हैं। यदि हम इसी चित्र में दूसरा समकोण त्रिभुज देखें जो कि है क्यू एल आर, इस समकोण त्रिभुज में यहाँ पर कोण दिख रहा है आई माइनस are जो कि विचलन बता रहा है। साइन आई माइनस are बराबर होगा, साइन किसी भी कोण का होता है लंब बटे कर्ण, तो यहाँ पर लंब है आर एल और कर्ण है क्यू आर। ये जो आर एल है ये शिफ्ट है, ये लेटरल शिफ्ट है जिसे हमने डी से दर्शाया था। इस प्रकार हम लिख सकते हैं साइन आई माइनस are बराबर डी अपॉन क्यू आर, और यहाँ से डी बराबर हमें प्राप्त होगा Q R sine I minus R. Q R का मान समीकरण दो में ऑलरेडी मौजूद है, इसका मान यहाँ पर रखने पर हमें प्राप्त होगा डी बराबर T upon cos R into sine I minus R. अब यहाँ पर हम एक विशेष स्थिति लेते हैं जहाँ पर हमने अपतन कोण का मान बहुत ही कम लिया है, यानी लगभग जीरो के। यदि अपतन कोण का मान बहुत कम है तो अपवर्तन कोण का मान भी बहुत कम होगा, लगभग जीरो के बराबर। तो यहाँ से साइन आई माइनस are बराबर हो जाएगा आई माइनस are, क्योंकि हम जानते हैं साइन जीरो बराबर जीरो होता है। वैसे ही कॉस आर का मान हो जाएगा वन, क्योंकि कॉस जीरो बराबर होता है वन। अब ये मान इस समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा d बराबर टी आई माइनस are. यदि इस ब्रैकेट के बाहर मैं आई कॉमन लेती हूँ तो मुझे मिलेगा d बराबर टी आई, फर्स्ट टर्म में तो आई था, हमने वन लिखा, सेकेंड टर्म में आई नहीं है तो हम इसको आई से डिवाइड कर देंगे ताकि जब आई अंदर वापस मल्टीप्लाई हो तो ये कट जाए और हमको वापस आर टर्म ही प्राप्त हो। तो इस प्रकार d बराबर हो जाएगा टी आई ब्रैकेट के अंदर one minus R upon I. Snell के नियम से हम जानते हैं म्यू बराबर sine I upon sine R होता है। यदि आई और आर का मान बहुत कम हो तो हम उस कंडीशन में लिख सकते हैं म्यू बराबर आई अपॉन are, और यहाँ पर हमारे पास है आर अपॉन आई, तो हम लिखेंगे आर अपॉन आई बराबर वन अपॉन म्यू। तो इस प्रकार ये समीकरण बन जाएगा d बराबर टी आई ब्रैकेट के अंदर one minus one upon mu.
और ये समीकरण दर्शाता है लेटरल शिफ्ट यानी कि पार्श्विक विस्थापन को। इस प्रकार इस समीकरण से स्पष्ट है कि पार्श्विक विस्थापन का मान तीन कारकों पर निर्भर करता है। पहला, जिस माध्यम से प्रकाश गुजर रही है, गमन कर रही है, उस माध्यम की मोटाई यानी कि टी पर। दूसरा, उस माध्यम के अपवर्तनांक यानी कि म्यू पर। और तीसरा, उस माध्यम से बनने वाले अपतन कोण यानी कि आई पर। इन तीनों का मान यदि अधिक होगा तो पार्श्विक विस्थापन भी अधिक होगा। यदि प्रकाश विभिन्न माध्यमों से होकर गुजरे, मतलब उसके रास्ते पर अलग-अलग माध्यम आए, उस कंडीशन में प्रकाश का अपवर्तन कैसे होगा? जैसे कि यहाँ पर हमने तीन अलग-अलग माध्यम लिए हैं, एक वायु, जल और कांच। इन तीनों माध्यम से प्रकाश होकर गुजर रही है और वापस वायु में निर्गत हो रही है। इस कंडीशन में प्रकाश का अपवर्तन उसके नियमों का पालन करते हुए होगा। जब वो विरल से सघन में प्रवेश करेगी तो अभिलंब के पास झुकेगी, जब सघन से विरल में प्रवेश करेगी तो अभिलंब से दूर झुकेगी और इस प्रकार प्रकाश अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक किरण है जो कि वायु से लेकर जल में आपतित हो रही है। यहाँ पर एक अंतरपृष्ठ प्राप्त हो रहा है ए बी। इस अंतरपृष्ठ पर अभिलंब भी हमको मिल रहा है। यहाँ पर अपतन कोण हमने आई से दर्शाया है। क्योंकि प्रकाश जब वापस वायु में निर्गत हो रही है तो ये जो फलक है ए ई एफ, ये ए बी फलक के समांतर है, तो जो निर्गत कोण है वो अपतन कोण के बराबर होगा, इसलिए हमने यहाँ पर निर्गत कोण को भी आई से ही दर्शाया है। अब जब प्रकाश का अपवर्तन पहली बार हुआ, यानी कि इस पृष्ठ ए बी पर, तो उस कंडीशन में अपवर्तन कोण हमको प्राप्त हुआ आर वन. स्नेल के नियम के अनुसार जल का अपवर्तनांक वायु के सापेक्ष यानी कि ए म्यू डब्ल्यू बराबर होगा sine I upon sine R one. जब प्रकाश आगे इस जल में गमन करती हुई कांच में प्रवेश करेगी, यानी कि इस सी डी अंतरापृष्ठ में इसका फिर से एक बार अपवर्तन हो रहा है। यहाँ पर हम देखें कि ये जो दो अभिलंब खींचे गए हैं पृष्ठ ए बी और सी डी पर, ये दोनों एक दूसरे के समांतर होंगे क्योंकि अंतरापृष्ठ ए बी और सी डी भी एक दूसरे के समांतर है, इसलिए ये दोनों कोण बराबर होंगे जिसको हम लोग आर वन से दर्शाएंगे।
अब यहाँ पर जो कोण R1 है ये पृष्ठ CD के लिए अपतन कोण की तरह कार्य करेगा, जिसका अपवर्तन कोण हम यहाँ पर लेंगे R2। और इस प्रकार यदि हम कांच का अपवर्तनांक लें जल के सापेक्ष, क्योंकि यहाँ पर प्रकाश की किरण जल से कांच में प्रवेश कर रही है, तो इसे हम दर्शाएंगे W mu G बराबर sine R one upon sine R two से। अब प्रकाश कांच में गमन करती हुई वायु में प्रवेश कर रही है और यहाँ पर भी अंतरापृष्ठ एफ ई एफ में हमने एक अभिलंब डाला है और ये अभिलंब भी पृष्ठ सी डी के समांतर होगी, क्योंकि पृष्ठ सी डी और ई एफ भी एक दूसरे के समांतर हैं। तो यहाँ पर ये दोनों कोण भी बराबर होंगे, इसलिए हम दोनों को किससे दर्शाएंगे, are to से। ये are to कोण पृष्ठ ई एफ के लिए अपतन कोण की तरह कार्य करेगा, जहां पर अपवर्तन के पश्चात इसका अपवर्तन कोण हो जाएगा आई। तो यहाँ पर यदि हम आ, कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक लें, यानी कि जी म्यू ए लें, तो ये होगा sine R two upon sine I. इन तीनों समीकरणों को गुणा करने पर हमें मिलेगा A mu W into W mu G into G mu A बराबर sine I upon sine R one into sine R one upon sine R two into sine R two upon sine R one. यहाँ पे sine I sine I cancel हो जाएगा, sine R one sine R one cancel हो जाएगा और sine R two sine R two से कैंसिल हो जाएगा, तो हमको प्राप्त होगा वन, यानी कि A mu W into W mu G into G mu A बराबर होगा वन। आगे A mu W into W mu G बराबर हम लिख सकते हैं one upon G mu A. हमने पक्षांतर कर दिया, जी म्यू ए को हम इक्वल टू के राइट साइड ले जा रहे हैं। और प्रकाश की उत्क्रमणीयता के सिद्धांत के अनुसार ए म्यू जी बराबर होता है one upon G mu A, तो हम यहाँ पर ए म्यू जी लिखेंगे one upon G mu A के स्थान पर, और ये समीकरण बन जाएगा A mu W into W mu G बराबर ए म्यू जी। अब डब्ल्यू म्यू जी बराबर होगा A mu G upon A mu W, यानी कि यदि हम कांच का अपवर्तनांक पानी के सापेक्ष निकालते हैं तो हम कांच के अपवर्तनांक की तुलना वायु से करते हैं और पानी के अपवर्तनांक की तुलना वायु से करते हैं और इन दोनों का अनुपात निकालते हैं। यानी कि किसी एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है दूसरे माध्यम के निरपेक्ष अपवर्तनांक और पहले माध्यम के निरपेक्ष अपवर्तनांक के अनुपात के। इस प्रकार हम लिख सकते हैं वन म्यू टू बराबर mu two upon mu one. इसी समीकरण को हम कई और रूपों में भी लिख सकते हैं, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में न्यूमेरिकल्स अलग-अलग रूपों में दिए जाते हैं, तो इनको हम कैसे चेंज कर सकते हैं देखते हैं। हम जानते हैं वन म्यू टू बराबर होता है स्नेल के नियम से sine I upon sine R, और ये बराबर होता है mu two upon mu one के। तो इसका मतलब mu one sine I equal to mu two sine R. और हम ये भी जानते हैं अपवर्तनांक वन म्यू टू बराबर होता है V one upon V two, यानी कि पहले माध्यम में वेग अपॉन दूसरे माध्यम में वेग का अनुपात, और ये बराबर होता है mu two upon mu one के। तो हम लिख सकते हैं mu one V one equal to mu two V two. तीसरा हम ये भी जानते हैं वन म्यू टू बराबर होता है V one upon V two equal to sine I upon sine R. तो हम यहाँ से एक और सूत्र भी लिख सकते हैं V one sine R equal to V two sine I. इस प्रकार अलग-अलग सिचुएशन में न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए हम लोग कई अलग-अलग फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी डेली लाइफ में हमारे आसपास प्रकाश के अपवर्तन के कई उदाहरण हैं। जैसा कि हमने पहले देखा कि बीकर में भरे हुए पानी में यदि पेंसिल को डुबाया जाता है तो वो मुड़ी हुई नजर आती है। इस कंडीशन में जो प्रकाश की किरण पेंसिल से आ रही है वो पानी से होते हुए वायु में यानी कि हमारी आंखों में पहुंच रही है, और इस कंडीशन में प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश कर रही है। और जब प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब से दूर झुक जाती है। माना कि पेंसिल की नोक सी बिंदु पर है। अब ये सी बिंदु से निकलने वाला प्रकाश है वो पानी और वायु के अंतर पृष्ठ पर मुड़ जाएगा, वो भी अभिलंब से दूर। और जब वो हमारी आंखों में पहुंचेगा तो ऐसा प्रतीत होता है कि प्रकाश सी डैश बिंदु से आ रही हो, यानी कि उस पेंसिल की नोक जो सी बिंदु पर है वो सी बिंदु पर ना होकर सी डैश पर हमको नजर आती है। क्योंकि पेंसिल का आधा हिस्सा पानी के बाहर है, इसलिए जो आधा हिस्सा बाहर है वहाँ की ऐसे प्रकाश की किरण तो हमारे आंखों में डायरेक्ट पहुंच रही है, पर जो पानी के अंदर वाला हिस्सा है वहाँ से प्रकाश की किरण मुड़कर पहुंच रही है। तो यहाँ पर पेंसिल हमको मुड़ी हुई नजर आती है।
यदि यही पेंसिल पूरी की पूरी पानी में डूबी होती तो ये पेंसिल मुड़ी हुई नज़र नहीं आती, बल्कि इसके स्थिति में थोड़ा सा परिवर्तन हमको नज़र आता, क्योंकि सारे के सारे प्रकाश हमारी आंखों पे मुड़ते हुए प्रतीत होती, तो इस कारण इस पेंसिल की जगह बदल जाती, पर पेंसिल बीच से टूटी हुई या मुड़ी हुई नज़र नहीं आती। इसी प्रकार स्विमिंग पूल को यदि हम खाली देखें तो वो काफ़ी गहरा नज़र आता है, लेकिन जब उसमें पानी भर दिया जाता है तो इसकी तली थोड़ी सी ऊपर उठी हुई नज़र आती है। यहाँ भी प्रकाश का अपवर्तन ही है। प्रकाश यहाँ भी पानी के अंदर से चलते हुए वायु में प्रवेश कर रही है, यानी कि सघन से विरल माध्यम में प्रवेश कर रही है। इस कंडीशन में भी प्रकाश अभिलंब से दूर झुकेगी और इस कंडीशन में भी अगर हम पानी के अंदर कई अलग-अलग बिंदु लें, जैसे कि ए बी सी, तो ए बी सी से निकलने वाला प्रकाश इस पानी के अंतरा पृष्ठ पर जहाँ वायु और पानी मिल रहे हैं वहाँ से वो अभिलंब से दूर झुकेगा और ऐसा प्रतीत होगा कि जैसे कि प्रकाश ए डैश, बी डैश और सी डैश बिंदु से आ, आ रहा हो, और इसी कारण ये स्विमिंग पूल की तली ए बी सी के बदले A dash B dash C dash नज़र आएगी, यानी कि थोड़ी सी ऊपर उठी हुई। इसी प्रकार यदि हम एक और उदाहरण लें, यदि एक बर्तन में हम एक सिक्का डाल दें, वो सिक्का हमको दिखाई देगा? अभी वो बर्तन पूरा खाली है, उसमें केवल वायु है, यानी कि प्रकाश की किरण जो टकराकर सिक्के से हमारे आंखों तक पहुंच रही है वो डायरेक्ट सीधे हमारे आंखों तक पहुंच रही है। यदि हम इस बर्तन से दूर जाते जाएं तो धीरे-धीरे इस बर्तन के कारण, क्योंकि ये बर्तन, बर्तन अपारदर्शी है, ये सिक्का हमारी आंखों से ओझल होने लगेगा और एक डिस्टेंस पर पहुंचेंगे तो ये बिल्कुल ओझल ही हो जाएगा। यदि हम इस बर्तन में पानी भर देते हैं तो वो सिक्का वापस नज़र आने लगता है। कारण वही है, प्रकाश का अपवर्तन सघन से विरल माध्यम में। यहाँ पर प्रकाश की किरण जो पानी से अब वायु में आएगी, यानी हमारे आंखों तक पहुंचेगी, वो अभिलंब से दूर झुकेगी और वो ऐसा प्रतीत होगा कि सिक्का थोड़े से ऊपर रखा हो, यानी कि अब सिक्का हमको विजिबल हो जाएगा क्योंकि प्रकाश की किरण यहाँ पर मुड़ती हुई हमारी आंखों में पहुंच जाएगी। वास्तव में सिक्का वहाँ ऊपर नहीं होता, बल्कि हमको नज़र आता है, वो भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण। पर यदि कंडीशन उल्टा हो, प्रकाश की किरण विरल से सघन माध्यम में पहुंच रही हो, उस कंडीशन में जो गहराई है वो कम होने के बदले दूरी अधिक नज़र आती है। और यही कारण है कि जो वायुयान, अ, ऊपर उड़ता है वो हमको उसकी वास्तविक दूरी से कहीं अधिक दूर नज़र आता है, क्योंकि हम जानते हैं कि वायु जो पृथ्वी की सतह के पास है वो सघन है और जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ते जाते हैं पृथ्वी की सतह से तो वायु विरल होती जाती है।
यानी कि जो वायुयान से टकराकर आने वाली प्रकाश किरणें हैं वो विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करेगी और वो अभिलंब के पास झुकते जाएगी, और जब वो हमारी आंखों में पहुंचेगी तो ऐसे प्रतीत होगा कि वायुयान बहुत अधिक दूरी पर स्थित हो। इसी प्रकार सूरज भी क्षैतिज से ऊपर की ओर हमको दिखाई देता है, यानी सूर्य उदय हुआ नहीं रहता लेकिन वो हमको पहले ही नजर आ जाता है, क्योंकि सूरज से आने वाली किरणें भी वायुमंडल को पार करते हुए हमारी आंखों तक पहुंचती हैं। और वायुमंडल कैसा है? पृथ्वी की सतह के पास सघन है और पृथ्वी की सतह से विरल। तो जो प्रकाश की किरण सूर्य से हमारी आंखों तक पहुंच रही है वो विरल से सघन माध्यम में प्रवेश कर रही है और ये अपवर्तन के पश्चात अभिलंब के पास झुक रही है और हमको ऐसा प्रतीत होता है कि सूरज और ऊंचाई पर है, यानी कि क्षैतिज से ऊपर नजर आता है और हमको वो उदय होने से पहले ही नजर आ जाता है। इसी प्रकार तारे भी हमको वास्तविक दूरी से कहीं ज़्यादा दूर नजर आते हैं, क्योंकि तारों से आने वाला प्रकाश भी विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करता है, हमारी आंखों में पहुंचता है और इस बीच वो अभिलंब से अभिलंब के पास झुकते जाता है और हमको ऐसा प्रतीत होता है कि तारे उस स्थिति में हैं जहां पर वो अपनी वास्तविक स्थिति से कहीं अधिक दूर नजर आ रहे हों। तारे हमको टिमटिमाते तारे हमको टिमटिमाते हुए भी इसलिए ही नजर आते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि वायुमंडल की विभिन्न परतों में वायु के कणों की गति अलग-अलग है, वायु का घनत्व अलग-अलग है, यहाँ पर ताप भी अलग-अलग है, जिसके कारण विभिन्न परतों का प्रकाशिक घनत्व भी अलग-अलग हो जाता है और यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन होता है। इसी कारण जब आ, प्रकाश की किरणें इन तारों से हमारी आंखों में पड़ती हैं तो ये परिवर्तित होते रहती हैं और ये तारे हमको टिमटिमाते हुए नजर आते हैं।